साथ महीने बार बच्चन बहु पहुँची ससुराल बेटी को स्कूल से सीधा ससुराल लेकर आई अश्वर्या जूनियर बच्चन की कार में अश्वर्या दिखी टेंशन में तो लोगों ने लगाए अलग-अलग अंदाजे गॉसिप की गल्यारों में एश अभिशेक को लेकर एक नई अपडेट आई है जिसे सुनकर आप हैरान रहे चाएंगे वैसे तो मिताप की बेटी अभिशेक और बहु एश्वर्या की अनवन लंबे समय से चल रही है इसे लेकर अभिशेक ने अपने इंगेजमेंट रिंग फ्लॉंट करते हुए नेटीजन्स का मूब बंद करवाया था कि मैं अभी भी शाद इशुडा हूँ पर लोगों के सवाल है कि खत्म होने का ना ही नहीं ले रहे जब डायवार्स के अफ़ाहों पर अभिशेक ने फुल स्टॉप लगाया तो लोगों ने पूछा कि अगर सब ठीक है तो एश्वर्या जलसे यानि अपने सवसुराल में क्यों नहीं ढहती पर इस पर कोई जवाब तो नहीं आया लेकिन फोटो जरूर आई है जिसमें कुछ ऐसा देखने को मिला है कि लोगों ने अलग-अलग क्यास लगा लिये हैं दरसल बीते दिन अश्वर्या अचानक जलसे के बाहर स्पॉट ही आपको बता दे अश्वर्या तक्रीबन साथ महीने बाद अपनी सवसुराल पहुँची है इससे पहले तक बच्चन की इकलौती बहु अपनी मा ब्रिंदा राय के साथ रह रही थी तैसे अभी भी अश्वर्या जलसे में रहेंगी ये कनफर्म नहीं है ऐसा इसली क्योंकि अश्वर्या ससुराल में मुश्ट पुराते हुए अंटर नहीं हुई बढ़ी टेंशन में दिखी इन पोटोस को देखी जो हाल में सामने आई है बही अराधिया सीधा स्कूल से आई है अराधिया को देख लगा जैसे अश्वर्या बहुत जलदी में अपने सस्वाल पहुँची ऐसा इसलिए क्योंकि अराधिया स्कूल युनिफॉर्म में सीधा दादू के घर कार्ड से निखले तो लोगों ने एश्वर्य की इन पोटोस को देखकर अलग अलग बाते कहे डाली एक यूजर ने एश्वर्य के लुक को देखकर कहा क्या हालत कर दी है बच्चन ने एश्वर्य की तो दूसरे ने एश्वर्य के मूट को देखकर कहा ये दुखी लग रही है एक और ने कहा आज वो हती नहीं है चहरे पर तो एक यूजर ने फिर से डायवार्स को लेकर कहा ये अपने तलाद का सेटलमेंट फाइनल करने आई है अब सडनली एश्वर्य का जलसे में इतने लंबे समय बाद आना सभी को अजीब लगा वही एश्वर्य पहुची भी तो उस कार में जिस पर उनके पेवरेट 5050 की नंबर प्लेट लगी है आपको बता दे इस कार को अभी शेक ने हाल ही में खरीदा था अब एश्वर्य और बच्चन फैमिली में क्यो इतनी टेंशन चल रही है इसके बारे में कोई अंदाजा नहीं है लेकिन जहां एश्वर्य अपनी मा के साथ रह रही है तो वहीं शेता भी जलसे में पैर जमाए है तो दोस्तों आपका इस बारे में क्या कहना है कि अश्वर्य और शेता अपने अपने माईके में क्यो रह रही है और सडलनी अश्वर्य जलसे में क्यो पहुंची अपना जवाब हमें कॉमेंट सेक्षिन में जरूर बताएं और ऐसी ही चर्ट कटी गौशिश के लिए विट्शिट को सब्सक्राइब करें